हेलो एवरीवन, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो यहाँ पर हमने ले लिए हैं एक कटोरी के आसपास चने की दाल है और आधा कटोरी मसूर की दाल है। आप चाहें तो यहाँ चाहे सिर्फ चने की दाल से बना सकते हैं, लेकिन हमने दोनों मिक्स किए हैं। इसे दोनों को मिलाने से काफ़ी tasty अच्छी बनती है। तो इन दोनों दाल को अच्छी तरह से हमने साफ़ कर लिए हैं और इसे ओवरनाइट भिगो के रख दिए थे। अब देखिए अच्छी तरह से दाल फूल चुकी है अच्छी तरह से और इनका हम पानी सारा निकाल के और एक मिक्सर ग्राइंड में डाल के इसका एक इसे ग्राइंड कर लेंगे और थोड़ा मोटा मोटा रखेंगे, बहुत बहुत बारीक नहीं पीसेंगे इसे। तो एक मिक्सर ग्राइंड में हम इसे डाल लेते हैं, धीरे धीरे करके डालेंगे। आप चाहें तो टर्न बाय टर्न ग्राइंड कर सकते हैं। और इसमें हम डाल देंगे पाँच से सात लहसुन की कलियाँ और जितना तीखा आप पसंद करते हैं उतना मिर्चा डाल सकते हैं। अगर आप लहसुन नहीं खाना पसंद करते हैं तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। और चाहें तो आप यहाँ पर नमक भी डाल सकते हैं, लेकिन हम नमक नहीं डाल रहे हैं। हम सिंपल मिर्च और लहसुन डालेंगे और इसमें थोड़ा सा हम जीरा डाल देंगे। तो इस तरह से अगर बनाएंगे तो काफ़ी tasty और चटपटी बनती है। और ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं, लंच में बना सकते हैं, डिनर में भी बना सकते हैं। ये काफ़ी healthy भी होती है, tasty भी होती है। इसमें बहुत ज़्यादा नमक मिर्च मसाले नहीं पड़े हैं। तो देखिए हमने यहाँ पर ग्राइंड कर लिए हैं, बहुत बारीक नहीं किए हैं, थोड़ा मोटा ही है। अब इसको हम एक बाउल में निकाल लेंगे सारे और इन्हें निकालने के बाद इन्हें अच्छी तरह से मिला लेंगे और मिलाने के बाद इसे साइड में रख देंगे। अब यहाँ पर हमने इसे ढक के रख दिए हैं और यहाँ पर हम एक थाली में डेढ़ कप के आसपास चावल के आटा ले लिए हैं। चावल का आटा थोड़ा फीका होता है, उसमें हम आधा चम्मच नमक डाल देंगे और एक गर्म पानी है, गर्म पानी से हम आटा को अच्छी तरह से गूंद लेंगे। अब नॉर्मली आटा जैसे गूंदते हैं रोटी के लिए वैसे ही आटा को गूंदेंगे। चावल का आटा, मक्की का आटा, ये सब हम गर्म पानी से गूंदते हैं, तो ठंडा से नहीं, नॉर्मल पानी, ज़्यादा गर्म नहीं था, नॉर्मल ही था, तो हमने उसे गूंद लिए हैं और इसे रखते हैं साइड में। अब देखिए दाल भी पाँच मिनट के आसपास रेस्ट कर चुकी है। रेस्ट कराना ज़रूरी नहीं था, लेकिन हम ऐसे रख दिए थे साइड में। अब इसमें हम मसाले डाल लेते हैं, तो आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच चाट मसाला डालेंगे, आधा चम्मच हम जीरा डालेंगे, पहले भी हम जीरा डाले थे, और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। और अगर आपके पास धनिया के पत्ते हरे हैं तो आप डाल सकते हैं, हमारे पास सूखे पड़े थे तो हमने धनिया के पत्ते सूखे ही डाले हैं।
और इन्हें अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब रखते हैं दाल को साइड में। अब आटा भी हमारा दो तीन मिनट रेस्ट कर चुका है। अब इसके छोटे छोटे बॉल लेंगे। आप चाहें तो बड़ा बना सकते हैं या छोटा बना सकते हैं। इन्हें हथेलियों की मदद से इन्हें पूड़ियों की शेप देंगे। आप चाहें तो इसे रोटी की तरह बेल के आप किसी चीज़ से काट के बना सकते हैं, लेकिन हम हाथ से बनाएँगे। और इन्हें नींबू के जितना हमने पेड़े बना लिए था उसे हथेलियों से टैप टैप करेंगे और इसे थोड़ा हाथ से भी फ्लैट कर लेंगे और इसमें जो बनाए हुए हमारे मिश्रण है उनको हम डाल देंगे। आप कम ज़्यादा डाल सकते हैं और इसका मुंह बिल्कुल कवर नहीं करेंगे। आप चाहें तो इसको अच्छी तरह से बंद कर सकते हैं, लेकिन वो बंद करने से ज़्यादा टाइम लगता है पकने में। ऐसे थोड़ी हाफ खुली रहेगी तो दाल जल्दी पक जाती है, कच्चे नहीं रहते हैं। और इसी तरह हमने सारे बना के रेडी कर लिए हैं। और एक बर्तन में हमने पानी रख दिए गर्म होने के लिए और हमारे पास ये हॉल वाली थाली थी, इसमें हम पहले से तेल लगा लिए हैं। और इसको हम जो भी हम पेठे बनाए थे उन्हें धीरे धीरे सारे रख देंगे, क्योंकि चावल का आटा ज़्यादा देर आता सॉफ्ट हो जाता है, तो इसे धीरे धीरे हल्के हाथों से सारे रख लेंगे। तो देखिए हमने सारे रख दिए हैं और इसे कवर कर देंगे पाँच से सात मिनट के लिए। अब पाँच सात मिनट हो गए हैं, फिर हमने उठा लिए हैं। जो हम फिर बनाए थे वो हम फिर इसमें रख देंगे। ऐसे आप चाहें तो दो तीन लेयर रख सकते हैं या आप एक बार ही बना के उसे निकाल के फिर दोबारा रख सकते हैं, लेकिन ये एक ही साथ में सारे पक जाएंगे, इसीलिए हम निकाले नहीं। इसे टर्न बाय टर्न हम सारे रखते गए पाँच पाँच मिनट के बाद। तो हम फाइनली सारे हमारे बन चुके हैं। हम इस पर रख के और इस बार हम इसे 10 से 12 मिनट के लिए ढक देंगे, इसे खोलेंगे नहीं ताकि अच्छी तरह से अंदर तक ये पक जाए सारे। तो अब हम ढक देंगे, अब बीच में हम इन्हें छेड़ेंगे नहीं और 10-12 मिनट के बाद ही देखेंगे इनको खोल के, क्योंकि ये पकता ही भाप पर है तो बार-बार खोलने से जो इसकी भाप होती है वो निकल जाती है। तो अब 10-12 मिनट हो गए थे। अब देखिए कितनी अच्छी तरह से पक चुकी है। फिर भी हम एक बार चेक कर लेते हैं। तो इन्हें आप किसी टूथपिक से या चम्मच चाकू से आप देख सकते हैं। तो ये बिल्कुल पक चुकी है। अब इन्हें हम ऐसे ही ढक के रख देंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। जब अच्छी तरह से ठंडी हो जाएगी फिर हम इसे निकालेंगे। अगर गर्मा गर्म इसे निकाल देंगे तो ये सारे जो एक दूसरे के ऊपर रखे हैं वो चिपक के टूट जाएंगे।
तो हम इसमें ठंडी होने देंगे, उसके बाद हम सर्व करेंगे। तो देखिए यहाँ पर ठंडी हो चुकी है और हमने सर्व कर दी। आप चाहें तो यहाँ पर तड़के लगा के खा सकते हैं। हमने कुछ ऐसे सर्व किए हैं, कुछ तड़के लगा के किए हैं। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दीजिएगा।